क्या सच में इतनी गर्मी है कि धूप में तल सकते हैं पूड़ी, रेत में सेक सकते हैं पापड़? किस वीडियो की सच्चाई कितनी है, आज हम ये पता लगाने वाले हैं। तपती गर्मी और सुलगते तापमान के चलते कई सारे वीडियो सोशल मीडिया पर इन दिनों वायरल हो रहे हैं और इसमें लोग प्रयोग कर रहे हैं, जिसमें किसी वीडियो में छत पर बिना गैस चूल्हे के धूप की गर्मी में पूड़ियां सेकनी शुरू कर दी गई हैं, तो कहीं तपती रेत में पापड़ सेका जा रहा है और भी ऑमलेट बनाने की भी कोशिश हो रही है। भीषण गर्मी दरअसल कहर बरपा रही है और भारत के कई शहरों में तापमान 50 डिग्री सेल्सियस के ऊपर पहुंच चुका है। ऐसे में धूप और गर्मी के सितम को लेकर तमाम तरह के वीडियोस भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। लोग ट्रेंडिंग वीडियो के चक्कर में इन्हें अपने सगे संबंधियों को शेयर भी कर रहे हैं। आपने भी शायद देखा हो कि Madhya Pradesh के श्योपुर से एक वायरल वीडियो सामने आया, जिसमें एक महिला छत पर कढ़ाई में बिना गैस चूल्हे के धूप में पूड़ी तल रही है, जबकि एक अन्य वीडियो में राजस्थान बॉर्डर पर तैनात एक जवान बस कुछ सेकंड रेत तपती रेत में पापड़ रखता है और सेंक कर दिखा देता है। इतने सारे वायरल वीडियोस को देखने के बाद क्या आपके भी दिमाग में, मन में ये आया कि क्यों ना कुछ खुद ही ट्राई कर लिया जाए, या फिर आपको ये लगा कि क्या ये सब झूठ है, लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, ट्रेंडिंग रील बनाई जा रही है? धूप में कहीं तेल क्या इतना गर्म हो सकता है कि उसमें पूरी तली जा सकती है? अगर तारकोल वाली सड़क जो है उसको हीट की बात करें तो वो अपनी हीट को अब्जॉर्ब कर लेती है और मानकर हमको ये चलना चाहिए कि उस सड़क का तापमान मौसम के तापमान से करीब 7 से 10 डिग्री ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि उस सड़क से भी रेडिएशन और हीट निकलती है, यानी कि गर्मी को एब्जॉर्ब कर लेता है। उदाहरण के लिए अगर मौसम का तापमान 47 डिग्री के आसपास बना हुआ है तो सड़क का तापमान 55 से 56 डिग्री भी हो सकता है। ऐसे में अगर आप उस पर नंगे पैर चलेंगे तो पक्का आपके पैर जल जाएंगे, उन पर छाले भी पड़ सकते हैं। लेकिन भारतीय मौसम विभाग के पूर्व डीजीएम के जे रमेश क्या कह रहे हैं? वो ये कह रहे हैं कि जैसा कि छत पर धूप में कढ़ाई रखकर पूरियां तलने की बात है तो ये सब आर्टिफिशियल वीडियोस हैं। 50 डिग्री तापमान में तेल को उबालना और उसमें पूरियां तलने जैसे वीडियोस को सच मानना कठिन है। हालांकि वहां पर 50 पहुंचा नहीं था टेम्परेचर, और ये बढ़ा चढ़ाकर बनाए गए वीडियोस हो सकते हैं, एक्सपर्ट्स ये कह रहे हैं। विज्ञान क्या बताता है? देखिए, विज्ञान की भाषा में समझाएं तो बताता है कि तेल की पूरी को तलने के लिए उसका तापमान तीन सौ बावन से 400 फ़ारेनहाइट तक होना चाहिए। अब डिग्री सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में बदलने का फॉर्मूला क्या है? जितना डिग्री सेल्सियस है उसमें 1.8 का गुणा करना है और फिर उसमें 32 का जोड़ कर देना है। अब चूंकि श्योपुर का तापमान 48 के आसपास बना हुआ है तो 48 गुणित 1.8 बराबर हुआ 86.4, इसमें 32 जोड़ने पर 118.4 फ़ारेनहाइट, यानी कि पूरी तलने के लिए जितना तापमान होना चाहिए उससे ये टेम्परेचर एक तिहाई है, तो पूरी तलना बिल्कुल असंभव सी बात है।
हालांकि इस समय कुछ जगहों पर तापमान 50 के आसपास बना हुआ है और लोगों को इस दौरान बाहर निकलने से बचना चाहिए। खासतौर पर 11 बजे से लेकर 4 बजे तक बाहर कम से कम निकले। खुले में काम करने वाले लोगों को खासतौर पर हीट स्ट्रोक या फिर हीट संबंधी बीमारियों से बचने के लिए सतर्क रहने की भी ज़रूरत है।